हेलो दोस्तों, हाय, how are you, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, ये वीडियो मैं सुबह सुबह बना रही हूँ और ये आप जो सामने देख रहे हैं ये है बड़ा ही प्यारा सूर्योदय, एकदम लाल चमकीला सूर्य उदय होते हुए, और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा था ये। सो, मैंने इसको कैप्चर करने में एक मिनट भी नहीं लगाया, बिल्कुल फटाफट से इसको कैप्चर किया आप लोगों के लिए। तो जब कभी भी आप ये वीडियो देखेंगे तो सूर्य नारायण के दर्शन। तो चलिए दोस्तों, आज वीडियो की बात करते हैं जहां पर हम करने जा रहे हैं twinflames कलेक्टिव की एनर्जी चेक। ओके, तो क्या चल रहा है twinflames कलेक्टिव में, क्या एनर्जी चल रही है उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, जहां मैं चैनल करने जा रही हूं आपको अभी इस टाइम पर twinflames क्या फील कर रहे हैं, उनकी एनर्जी किस टाइप की है और वो जर्नी में किस जगह पर किस मुकाम पे हैं। उससे पहले एक बात दोस्तों, अगर आप करना चाहते हैं मेरे साथ कोई रीडिंग बुक, कोई एनर्जी चेक लेना चाहते हैं अपना या अपने पार्टनर का, अपनी जर्नी का, तो आप कर सकते हैं। मैं करती हूँ आपकी सभी तरह की readings and other general readings भी, तो आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। नंबर मिल जाएगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जहाँ से मैं आपको ये एनर्जी बता रही हूँ वहाँ से स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे twinflames कलेक्टिव की बात कर रही हूँ, ना डीएम ना डीएफ, अलग-अलग नहीं, बल्कि कलेक्टिव में एक तरह का अनकंडीशनल लव डेवलप हो चुका है। एक तरह की अनकंडीशनल लव और, अ, जो, अ, यूनिवर्सल लव की जो फीलिंग है उसमें आते हुए पूरा twinflames, अ, कम्युनिटी, तो जहाँ पे पहले हम कह सकते हैं कि फॉरगिव करना असंभव लगता था, बड़ा मुश्किल काम लगता था फॉरगिव करना, और लेट गो करना तो बहुत ही बड़ा टास्क था। अब वो बिल्कुल एक तरह से हम कह सकते हैं कि इजी लग रहा है, इजी हो चुका है, बहुत ही मीन्स you can say कि एफर्टलेस हो चुका है। एफर्टलेस तरीके से twinflames एक दूसरे को फॉरगिव करते हुए, यहाँ तक कि कार्मिक्स को भी फॉरगिव करते हुए, और बहुत ज़्यादा इजी तरीके से, बहुत ही एफर्टलेसली अब हर चीज़ को, हर सिचुएशन को, हर बात को लेट गो करते हुए twinflames की एनर्जी है, बहुत ही ज़्यादा फॉरगिविंग एनर्जी है और बहुत ही ज़्यादा कंपैशनेट एनर्जी है, जहाँ पे I can see the type of unconditional love, universal love, जहाँ पे इतना डेवलप हो चुका है इनके अंदर की अवेयरनेस जो है वो आ, हम कह सकते हैं कि बढ़ रही है। और ये जो लगभग दो एक साल से, दो तीन साल से जो लोग जर्नी में हैं, ये उनके बारे में है। तो आपका सोलर प्लेक्सस जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो रहा है इस टाइम पर।
अगर आप पाएँगे तो आप मीन्स आप देखेंगे कि आपका सक्सेस रेट बढ़ गया होगा, आपका अवेयरनेस का लेवल बढ़ गया है, आपका स्पिरिचुअल नॉलेज आप नई नई गेन कर रहे हो, ये सब भी साइन है कि आपका सोलर प्लेक्सस काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो रहा है इस टाइम पर, एक्टिव होना स्टार्ट हो चुका है, जो कि आपका सोलर प्लेक्सस जो होता है वो आपकी स्पिरिचुअल नॉलेज और अवेयरनेस के लिए उत्तरदायी होता है, यानी कि आ, आ, आपका अवेयरनेस बढ़ता है जब आपके सोलर चक्रा जो है वो एक्टिवेट होना स्टार्ट होता है या हील होना स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे भी बिल्कुल ऐसा ही है, अवेयरनेस में आते हुए twinflames कलेक्टिव अवेयरनेस में आकर समझ पा रहे हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है इस टाइप की है कि एक दूसरे की कंडीशन को समझ पा रहे हैं अब, जो पहले समझ नहीं पाते थे, अब वो एक फेज़ आ गया है इनकी जर्नी में कि ये समझ पाते हैं कि सामने वाला किस चीज़ से गुजरा है या गुजर रहा है, ठीक है। तो टीएफ जर्नी के आ, हम कह सकते हैं यहाँ पे कि आप लोग टीएफ अपनी ट्विन फ्लेम जर्नी के नेक्स्ट मुकाम पर जा रहे हैं, पहुँच रहे हैं। और अनकंडीशनल लव जिसको कहा जाता था, जिसके <laughs> अलग-अलग मायने आप लगाते थे, बट आप आप ट्रूली अनकंडीशनल लव में आ रहे हो। I can say कि आप जर्नी के फ्लो में आ रहे हो, जो हमेशा बोला जाता है कि go with the flow, flow में रहने का, तो वो जर्नी आपकी फ्लो में आ रही है, बहुत इजी एंड एफर्टलेस तरीके से स्मूथ जा रही होंगी चीज़ें आपके आसपास अगर आप फील कर रहे हो तो। और पहले की तरह उतना हर चीज़ में आप स्टक नहीं हो जाते हो, या आपको वो जो पहले एक फीलिंग आती थी कि जैसे आप कहीं रुके हुए हो और आप कहीं बंधे हुए हो, यानी कि आपको वो जो स्टक वाली फीलिंग होती थी वो अब नहीं होगी उस लेवल की, या फिर बिल्कुल ही नहीं होगी। तो अगर आप स्टक भी नहीं हैं, आपके, आप एक दूसरे को समझ पा रहे हैं, आप दूसरे का सिचुएशन समझ पा रहे हैं, तो आप ऑब्जर्वर की जो है भूमिका में आ रहे हैं। तो और आप पहले की जैसे स्टक भी फील नहीं करते हैं, यहाँ तक कि आपके ट्रस्ट इश्यूज भी काफ़ी हद तक हील हो रहे हैं। आप सबको मीन्स अच्छी नज़र से देखने लगे हो। जो पहले आपको एक फियर रहता था, फियर एंड डाउट रहता था, वो अब अगर कम हो रहा है तो ये डेफिनेट डेफिनेट साइन है कि आपका हार्ट चक्रा हील हुआ है। तो बहुत ही अच्छी एनर्जी पूरे ट्विन फ्लेम कलेक्टिव के लिए कि आप लोग एक तरह की आपके अवेयरनेस के लेवल बढ़ रहे हैं। इट मीन्स कि आप असेंड हुए हैं जर्नी में और सक्सेसफुली असेंड हो रहे हैं।
और बिल्कुल आपको अगर कोई गाइडेंस दे सकते हैं इस टाइम पर तो क्या दे सकते हैं, यानी कि आपको सिर्फ और सिर्फ इस ट्रस्ट, इस फेथ को बनाकर रखना है, यही गाइडेंस दे सकते हैं। और आपको सरेंडर का लेवल इसी तरीके से बरकरार रखना है। अपने चक्रास पे थोड़ा वर्क अगर और कर लेंगे आप तो और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स और ज़्यादा अच्छा असेंशन आप अचीव कर पाएंगे। ऑटोमेटिकली जो शिफ्ट्स आपके अंदर आए हैं वो और एनहांस हो जाएंगे अगर आप थोड़ा सा अपने चक्रास पे ध्यान दे लेंगे या अपने बैलेंसिंग पे ध्यान दे लेंगे इस टाइम पर। तो ऑलरेडी एनर्जी बहुत अच्छी है और आप ही के हाथ में है कि आप इसे कंटिन्यू कर सकते हैं, आप इस बैलेंसिंग को बिल्कुल कंटिन्यू कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी ये एनर्जी है, मैं तो कह सकती हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आया है, आपके साथ रेजोनेट हुआ है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए जाते टाइम और वीडियो को लाइक भी करिए और कमेंट ज़रूर छोड़ के जाइए, सो that मुझे भी वो मोटिवेशन मिले कि हाँ मैं आपके कुछ काम आ पा रही हूँ। Thank you so much दोस्तों, बाय बाय।